नमस्ते में नाम लक्षम मजगा है आज हम लोग जानेंगे किचन के चुर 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 टिप्स और ट्रिक्स जिसे फॉलो करके आप अपने घर को अपने किचन को बहुत ही अच्छा और बहतर ही बना सकते और मैं आपको बताओ एक किचन डिप्स को अगर आप फॉलो करेंगे साओने कinaire के लिए तो घर पे ही आप यह द्याय पार करते तो करना कthose के लोगाइंगे लास्ट का पोड्शन रहता है वो काफी yenम मतलब की हं रहता है और काitस करेता है तो उसके उसकी सायता से आप कय रगे धार यहा तो UK होगी तो मैं इस तरह से इन्हें अच्छी तरह से घस लिए। दूसरे एक मेरी घर पर ऑरके इस तरह से KITCHEN में काम करती थी मतलं कि कुछन में काम आता है तो वह कैची को भी आप इसी तरह से धार जो लुब कर सकते हैं तो बहुत आशन तरीका है कैची में कैची की दहार atau jar, वो the swaф करने का तो इस तरह से कैची की धार जो है वो nail pin की साथ से आप sharp कर सकते हैं नेक्स्ट मारे टीपस & ट्रिक्स है रोमाल को लेकर अक्सर हम लोग रोमाल ले के जाते है मारकेट में ड़क्तर हमलोग सामान लेने और हमारे पास चूड़ी रहते है नॉर्मली सभी लेडिस जो है वो चूड़ी पहनते हैं तो चूड़ी में सेफटी पिन के सायता से इनको रुमाल को क्या कर ले अच्छी तरह से लगा ले और उसके बाद में आप पकड़ होंगे और कभी भी आप मार्केट जाओंगे तो आ जो है तो मुझे यह जो अच्छा लगा इसलिए आप लोगों के साथ में शेयर रही हूं तो इस तरह से आप अपने रुमाल को सेट कर सकते हैं मतलब अपने ही पास रह सकते हैं मार्केट में इसके बाद में आपकी जो रुमाल यह वह बिल्कुल भी नहीं रहेगी आपके पास में ही रहेगी नेक्स हमारे टीप्स और ट्रिक्स है सिंख को लेकर अक्सर हम लोग सिंख में बरतन घसते हैं तो बहुत ज़्यादा है और इसको साफ कैसे करना मैंने बहुत सारे वीडियो में बताई हूं आज मैंने साफ कैसे करना वो नहीं बताऊंगी आज मैं शोटे शत्वां शेड़को अब दाले दाले पाउडर को डाले उसके भाद में इसमें ही सब्सक्राइब कर दाले हैं आप शेड़ लेखते हो चैड़े बिल्कुल भी नहीं आएंगे इस तरह से उपाय करने से चोटे से उपाय है लेकिन बड़े काम के हैं तो इस तरह से छोटे से उपाय करें कि इनकी हल्दी और पाउडर इनकी जो स्मेल रहती हो काफे स्ट्रॉंग रहती है तो उसके वज़े से जो कीडे मकोडे हैं वो बिल्कुल भी नहीं आते तो इस तरह से छोटे से उपाय करें छोटे हैं लेकिन ब